मेरे प्याने देश्वासियों, हम जरा आजहदी के पहले के वो दिन याद करें, सैंकडो साल की गुलामी, हर कालखन संगर्ष का रहा, युवा हो, बुजर्ग हो, किसान हो, महिला हो, आदिवासि हो, उन्होंने गुलामी के खिलाब जंग लड़ते रहे, अभिरत्य जंग लड़ते रहे, इतियास गवा है, कि 1857 के 37 संगराम जिसको हम याद करते हैं, उसके पुर्व भी, हमारे देश के कई आदिवासिक छेत्र से, जहां आजादी का जंग लड़ा जाता था, शाथियों, गुलामी एदा इतना लंबा काल खाना, जुल्मी शाचक, अप्रम पार यातनाएं, सामाने से सामाने मानवियों का विस्वात तोड़ने की हर तर्कीव है, उसके बावजुद भी, उस समय की जन संग्खा के हिसाब चारिब 40 करोर देश वासि, आज़ादी के पुर्वत, 40 करोर देश वासियों ने, वो जज़वा दिखाया, वो सामर्थ दिखाया, वो एक सपना लेकर के चले, एक संकल्प लेकर के चलते रहे, जूजते रहे, एकी स्वर्था बंदे बातरम, एकी सपना था, भारत की आज़ादी का, 40 करोर देश सवासियों ने, और हमें गर्व है, कि हमारी रगों में उनी का खून है, वो हमारे पुर्वत से, सिर्फ 40 करोर, 40 करोर लोगों ने, दुनिया की महा सत्ता को उखाड करके भैंच दिया था, गुलामी की जंजिरों को तोड़ दिया था, हमारे पुर्वत, जिनका खून हमारी रगों में है, आज हम तो, 140 करोर है, अगर 40 करोर, गुलामी की बेडियों को तोड़ सकते हैं, अगर 40 करोर, आजहादी के सपने को पुर्ण कर सकते हैं, आजहादी लेकर के रह सकते हैं, तो, 140 करोर देश की मेरे नागरीक, 140 करोर मेरे परिवार जान, अगर संकल पर ले करके चल पड़ते हैं, एक दिशान नरधारित करके चल पड़ते हैं, कदम से कदम मिलाकर, कंदे से कंदा मिलाकर, अगर चल पड़ते हैं, तो चुनोधियां कितनी भी क्यों न हो, अभाव की मात्रा कितनी हित्तिव्र क्यों न हो संसाधनों के लिए जूजरे की नौबत हो तो भी हर चुनोती को पार करते हुए हम सम्रद्ध भारत बना सकते हैं हम 2047 विक्सिद भारत का लक्ष प्राप्त कर सकते हैं अगर 40 करोर देशवासी अपने पुर्शार से अपने समरपन से अपने बलिजान से आजादी दे सकते हैं आजाद भारत बना सकते हैं तो एक सो 40 करोर देशवासी उसी भाव से सम्रद्ध भारत भी बना सकते हैं साधियों वो एक समय था जब लोग देश के लिए मरने के लिए प्रतिबद्दत है और आज़ादी मिली थी आज ये समय है देश के लिए जीने की प्रतिबद्दता अगर देश के लिए मरने की प्रतिबद्दता आज़ादी दिला सकती है तो देश के लिए जीने की प्रतिवज़ता सम्रुद्ध भारत भी बना सकती है। साध्यों, विक्सिक भारत 2047, इस तरब भाषन के शब्द नहीं है। इसके पीछे कठोर परिश्ण चल रहा है। देश के कोटी कोटी जनों के सुझाओं लिये जा रहे हैं। और हमने देश वाजशियों से सुझाओं मांगे। और मुझे प्रसंदता है कि मेरे देश के करोरों नागरिकों ने विक्सिक भारत 2047 के लिए अंगिनत सुझाओं दिये हैं। हर देश वाजशी का सपना उसमें प्रतिमिम्बित हो रहा है। हर देश वाजशी का संकल्प उसमें जलकता है। युवा हो गुजुर्ग हो गाउं के लोग हो शहर के लोग हो किसान हो कामदार हो दलीद हो आदिवाजी हो पहाड़ों में रहने वाले लोग हो जंगल में रहने वाले लोग हो शहरों में रहने वाले लोग है हर किसी ने 2047 में जब बेश आजादी का 100 साल मनाएगा तब तक विश्चित भारत के लिए अनमोल सुझाव दिये है और मैं जब इन सुजाओं को देखता था, मेरा मन प्रसंद हो रहा था, उन्होंने क्या लिखा, कुछ लोगों ने कहा कि दुनिया का स्कील केपिटल बनाने का सुजाओ, हमारे सामने रखा, 2047 विक्सित भारत के लिए कुछ लोगों ने भारत को मैनुफेक्चरिंग का ग्लोबल हब बनाने के ला सुजाओ, कुछ लोगों ने भारत के हमारी उनिवर्सिकी ग्लोबल बने इसके लिए सुजाओ दिया, कुछ लोगों ने ये भी कहा, कि क्या आजादी के इतनी सालों के बार, हमारा मीडिया ग्लोबल नहीं होना चाहिए, कुछ लोगों ने ये भी कहा, कि हमारा स्किल्ड हुआ, विश्व की पहली पसंद बनना चाहिए, कुछ लोगों ने सुजाओ दिया, भारत को जल्द से जल्द, जीवन के हर छेत्र में, आत्मंदिर भर बनना चाहिए, कई लोगों ने सुजाओ दिया, कि हमारे किसान जो मोटा अनाच पादा करते हैं, जिसको हम स्री अन्न कहते हैं, उस सूपर फूर्ड को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पहुचाना है, हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है, और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है, कई लोगों ने सुझाव दिया, कि देश में स्थानी अस्वराज के संताओं से ले करके, अनेक की काईया है, उन सब में गवननस के रिफॉर्म की बहुत जरूरत है, कई लोगों ने लिखा, कि न्याय के अंदर जो विलंब हो रहा है, उसके पतिचिंता जाहिर की, और ये भी कहा, कि हमारे देश में न्याय ववस्ता में रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरूरत है, कई लोगों ने लिखा, कि कई ग्रिन फिल्ट सिटीज बनाने की अब समय की मांग है, किसे ने बढ़ती हुई प्राकृतिक आपदाओं के बीच, शासन प्रतासन में के लिए एक अ भारत का स्पेस स्टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए है, किसे ने कहा, भारत की जो परमपरिक ट्रेडिशनल मेडिसिन है, हमारी आउसदी है, दुनिया जब होलिस्टिक हेल्ट केर की तरफ जा रही है तब, हमें भारत की परमपरिक आउसदियां, और मेलनेस हब के रु जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी उकॉनवी बनना चाहिए, सात्यों मैं इसलिए पढ़ रहा था, कि मेरे देश वाच्यों ने सुझाव दिये, मेरे देश के सामाने नागरिक ने, ये सुझाव हमें दिये है, मैं समझता हूं, जब देश वाच्यों की इतनी विशा जब देश वाच्यों की इतने बड़े सपने हो, जब देश वाच्यों की इन बातों में जब संकल्प जलतते हो, तब हमारे भीतर एक नया संकल्प द्रड़ बन जाता है, हमारे मन में आत्म विश्वात नहीं उचाहिए पर पहुँच जाता है